हमारे देश में दशकों से जीएसटी की मांग थी। आज हम संतोष के साथ कह सकते हैं कि जीएसटी लागू होने के बाद बाजार की विसंगतियां दूर हो रही हैं और सिस्टम की कार्यक्षमता बढ़ रही है। अर्थव्यवस्था में पारदर्शिता की तरफ हम बढ़ रहे हैं। समाज के मेहनती और उद्यमी लोग जो बाजार से जुड़े हैं, उन्हें एक साफ सुथरी सरल इंस्पेक्टर राज से मुक्त व्यवस्था मिल रही है। पूरे भारत ने एक मन होकर इतने बड़े टैक्स रिफॉर्म को लागू करने के लिए प्रयास किया, हर किसी ने अपना योगदान दिया है। हमारे कारोबारियों और लोगों के इसी जज्बे का परिणाम है कि भारत इतना बड़ा बदलाव करने में सफल हो सका। विकसित देशों में भी छोटे छोटे टैक्स रिफॉर्म लागू करना आसान नहीं होता है। जैसा मैंने पहले कहा, जीएसटी लागू से पहले रजिस्टर्ड एंटरप्राइज की संख्या मात्र छियासठ लाख थी, जो अब बढ़कर एक करोड़ बीस लाख हो गई है। शुरुआती दिनों में जीएसटी अलग-अलग राज्यों में वैट और एक्साइज और सेल टैक्स जो भी कानून थे, जो व्यवस्था थी, उसकी छाया में आगे बढ़ रहा था। जैसे जैसे विचार विमर्श हुआ, स्टेक होल्डर से बातें हुई, राज्य सरकारों से बात हुई, इकोनॉमिस्ट से बात हुई, टैक्स प्रैक्टिशनरों से बात हुई, धीरे धीरे इसमें बदलाव आते रहे। साथियों, आज जीएसटी का सिस्टम काफी हद तक स्थापित हो गया है और हम अभी भी आवश्यकता के अनुसार जन सामान्य की अनुकूलता के हिसाब से उसको ढालने के लिए प्रतिबद्ध है। आज हम उस स्थिति की तरफ पहुंच रहे हैं और मैं ये बहुत महत्वपूर्ण बात भी आपको बताना चाहता हूं। आज हम उस स्थिति की तरफ पहुंच रहे हैं जहां 99% चीजें, 99% चीजें 18% या उससे कम टैक्स के दायरे में लाई जा सकती है और हम उस दिशा में आगे बढ़ रहे हैं। उसके बाद जो एक आधा प्रतिशत लग्जरी आइटम्स होंगे वो ही शायद 18% के बाहर रह जाएंगे, जिसमें कोई हवाई जहाज खरीद करके लाता है, कोई बहुत बड़ी महंगी गाड़ियां लाता है, शराब है, सिगरेट है, ऐसी कुछ चीजें, मुश्किल से 1% भी नहीं। हमारे यह मत है कि जीएसटी को जितना सरल और सुविधाजनक किया जा सकता है उसे किया जाना चाहिए।